जय हिंद प्यारे साथियों, मैं प्रमोद सारंग आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur Teaching School में। दोस्तों, हम हैं कलम से क्रांति और ये है आपकी मस्ती की पाठशाला। तो साथियों जल्दी से आ जाएंगे, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय हिंद, वंदे मातरम, शुभ प्रभात सभी के लिए। राम राम मेरे दोस्तों, जल्दी से आ जाएंगे, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो एक बार जल्दी से जिन साथियों ने अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है, जल्दी से लाइक शेयर करके आ जाएंगे। बेहतरीन कंटेंट और बेहतरीन प्रश्नों की श्रृंखला शुरू हो चुकी है। ये मान लीजिए एक तरीके से मिक्स वेज है, यानी कि मिक्स वेज में सारा कुछ आपको यहां पर मिलने वाला है, सारे प्रश्नों का, यानी कि जो कि सुपर टेट और आपके dsssb के फर्स्ट पेपर में जो कुछ भी आपको पेपर में आएगा, वहां से हमने आपको हिंदी में, केवल हिंदी का, अभी तो हिंदी ही पढ़ा रहे हैं हम, तो हिंदी का सारा कंटेंट आपको एक ही वीडियो में हर सारे विकल्प, जैसे कहते हैं ना सारे जो टॉपिक होते हैं वहां से चुनिंदा प्रश्नों को छांटकर हम आपके लिए लेकर आते हैं। ऐसे नहीं कि कोई भी आपको प्रैक्टिस सेट उठा लिया या कुछ भी उठा लिया, उस तरह से नहीं बेटा। यहां पर क्या है, एक एक प्रश्न को सोच समझ कर रखा जाता है, एक एक प्रश्न को टॉपिक के हिसाब से रखा जा रहा है कि आपको समय लगता है बेटा, टॉपिक बनाने में समय लगता है, ठीक है। तो चलते हैं, वो केवल आपके लिए मेहनत हो रही है और ये फ्री क्लासेस है, इसमें हमारा कुछ तो इतना ज्यादा लाभ नहीं होता है, लेकिन फ्री क्लासेस है और फ्री क्लास बेटा केवल आपके लिए उपलब्ध कराई, कराई जाती है कि आपको अच्छा कंटेंट मिल सके, ठीक है। तो चलते बेटा, पहला प्रश्न है कि खड़ी बोली का प्रयोग सबसे पहले किस पुस्तक में हुआ? खड़ी बोली का सबसे पहले प्रयोग किस पुस्तक में हुआ? भक्ति सागर में, सुख सागर में, काव्य सागर में या प्रेम सागर में? और आपको पता है ये वही है हिंदी के या हिंदी खड़ी बोली के पहले महानुभाव, प्रथम महानुभाव वो, यानी कि इनकी ही पुस्तक होगी भाई। सीधा सा मतलब ये है कि यहां क्या है, वो पहले महानुभाव जिन्होंने हिंदी खड़ी बोली का प्रयोग किया था, वे पहले महानुभाव जिन्होंने हिंदी खड़ी बोली का प्रयोग किया था, तो उन्होंने अपनी पुस्तक में किया होगा। सीधी सी बात है, लॉजिक लगाइएगा। तो कौन थे? तो बेटा देखेंगे प्रेम सागर लल्लू लाल, ठीक है, लल्लू लाल जी थे हिंदी खड़ी बोली के जो पहले प्रयोक्ता या पहले प्रयोग करने वाले, ठीक है, लल्लू लाल जी, ठीक है, लल्लू लाल जी जो थे वो हिंदी खड़ी बोली को प्रयोग करने के पहले महानुभाव माने जाते हैं। और लल्लू लाल जी की रचना है कौन सी? प्रेम सागर। बात समझ में आ रही है? लल्लू लाल जी की कौन सी रचना है? प्रेम सागर। और प्रेम सागर में ही पहली बार खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग हुआ था, ठीक है। और ये लल्लू लाल जी, ठीक है, आपके लल्लू लाल जी हो गए। और सदल मिश्र, कौन से? सदल मिश्र। आपको मैं बता दूं इनको, ये दोनों के दोनों फोर्ट विलियम कॉलेज के, ठीक है, किसके?
फोर्ट विलियम, पहले भी बता चुका हूं, विलियम कॉलेज के हिंदी विभाग के अध्यापक रहे हैं। किसके? फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदी विभाग के अध्यापक, ठीक है, हिंदी विभाग के अध्यापक, ठीक है, हिंदी विभाग के ये अध्यापक रह चुके हैं, दोनों रहे थे, ठीक है। कौन कौन से? सदल मिश्र और लल्लूलाल। यह प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से दो महानुभाव फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदी विभाग के अध्यापक रहे, ठीक है। और जॉन गिल क्राइस्ट, कौन? जॉन गिल क्राइस्ट, ठीक है, ये उस हिंदी विभाग के अध्यक्ष रहे थे, ये उस हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे। और अध्यापक कौन थे? सदल मिश्र और लल्लूलाल। इन्होंने हिंदी खड़ी बोली के लिए बहुत सारी किताबें लिखी, बच्चों की किताबें, स्कूल की किताबें, और उसके अलावा अपने भी कुछ ग्रंथ लिखे जिससे कि लोग खड़ी बोली सीख सकें, ठीक है। दूसरा प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में कौन सा, कौन मूर्धन्य ध्वनि नहीं है। अब वर्णमाला से प्रश्न है, हर एक टॉपिक से प्रश्न है बेटा, बेहतरीन वाले। निम्नलिखित में कौन मूर्धन्य ध्वनि नहीं है? मूर्धन्य ध्वनि का मतलब समझते हो ना, ये पूछ रहा है उच्चारण स्थान। क्या पूछ रहा है बेटा? उच्चारण स्थान पूछ रहा है, ठीक है। मेरे गोलगप्पाओ, क्या पूछ रहा है बेटा ये? उच्चारण स्थान के आधार पर कौन सी मूर्धन्य ध्वनि नहीं है। देखो ट, ठ, ड, ढ, ठीक है, ये ढ, ये ढ है। तो देखो ये यहां पर ये ट भी हो गया, ठ भी हो गया, ढ भी हो गया, ढ जो दिखा हुआ है, हाँ जी, ठीक है। चलिएगा, अब देखो ये जो ढ है ये क्या है? उत्क्षिप्त है। क्या है? उत्क्षिप्त है। उत्क्षिप्त या द्विगुण, क्या? द्विगुण, उत्क्षिप्त है या फिर द्विगुण है। इसको उत्क्षिप्त या द्विगुण ध्वनि में रखा जाता है इन दोनों को, ठीक है। उत्क्षिप्त का मतलब है ऊपर की तरफ फेंकना, उत्क्षिप्त या द्विगुण ध्वनि के अंतर्गत ही आती है ड ढ, तो इसको हम इससे अलग कर देंगे, ठीक है। हिंदी की अग्र वृत्ताकार संवृत स्वर ध्वनि है। बहुत खतरनाक प्रश्न है बेटा, हिला देने वाला, हिला देने वाला प्रश्न है। जल्दी से बताएंगे फटाफट से। हिंदी की अग्र ध्वनि भी होनी चाहिए, अवृत्ताकार भी होनी चाहिए, संवृत स्वर भी होना चाहिए। कौन सी ध्वनि है? थोड़ा सा अच्छा लेवल है बेटा प्रश्न का, हाई लेवल जिसे कह देते हैं।
अ है, ई है, आ है, ए है। तो देखेंगे बेटा ये देखो, ये तो आपका मध्य स्वर में आएगा, ठीक है, ये आपका आता है मध्य स्वर में, ठीक है। ये भी आपका, ये आपका पश्च स्वर में आ जाएगा, ठीक है, पश्च स्वर में भी रख सकते हैं इसको और मध्य स्वर में भी रख सकते हैं, लेकिन अग्र स्वर में नहीं रखेंगे। ये भी आप, ये आपका, ये अग्र स्वर में आएगा, ठीक है, ये आपका अग्र स्वर है, ठीक है, ये अग्र स्वर है और ये भी आपका अग्र स्वर है, ठीक है। तो ये दोनों कॉमन हो रहे हैं इस प्रश्न के अनुसार, ठीक है। और अवृत्ताकार, तो इनमें से एक भी आपका अवृत्ताकार नहीं, मतलब वृत्ताकार नहीं है। तो ये चारों के चारों क्या है? अवृत्ताकार, चारों के चारों अवृत्ताकार हैं। तो वृत्ताकार कौन से होते हैं? जिनके उच्चारण में होठ गोल हो जाए, जैसे उ उ ओ ओ ओ औ, वो चारों के चारों वृत्ताकार हैं। तो ये चारों, ये यहां तक, यहां तक देखो, यहीं से ये निकल आएगा कि ये दोनों तो है नहीं बिल्कुल भी, ठीक है, ये दोनों तो है नहीं आंसर। समवृत स्वर कौन सा हो जाएगा? समवृत स्वर का मतलब होता है जिनके उच्चारण में मुख जो है बिल्कुल भी खुले ना, ई ई उ उ, ई ई उ उ। तो बेटा देखेंगे ये जो, ये आपका अर्ध विवृत में हो जाएगा। जब ये दोनों हमारे पास विकल्प में है कि ये दोनों अभी रेस में चल रहे हैं, ये दोनों तो निकल गए बाहर, ये दोनों तो बाहर निकल गए, ये दोनों चल रहे थे, तो इन दोनों में से निकालना होगा। तो समव्रत के आधार पर जानेंगे। जो ए होता है ये होता है आपका अर्ध विव्रत, ठीक है, अर्ध विवृत होता है, <clears throat> ठीक है, आ, हाँ ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, जो ई है, ये ई क्या हो जाएगा आपका, ये आपका समव्रत भी है, अग्र भी है और अवृत्ताकार भी है, ठीक है। ओके रिपोर्ट है, चलेंगे आगे। गृहम गच्छति, गृहम गच्छति एक शब्द लिखा है, तो शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। गृहम गच्छति का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? गृहम गच्छति, गृह गच्छति, ग्रह गच्छति और ग्रह आगच्छति, कौन सा हो जाएगा? जल्दी से बताएंगे फटाफट से, एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर कर दो बेटा, मजे से वीडियो को लाइक शेयर कर देंगे फटाफट से, करो जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर। क्या बात है, <coughs> एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। हाँ जी, तो क्या आंसर आ रहा है आपका? तो बेटा देखो सीधा सा है, ये जो म है इसका अनुस्वार हो जाता है, ठीक है, म का अनुस्वार हो जाता है। ये मैंने आपको संधि में बताया है, प्रश्न में बताया है कि म के बाद, ठीक है, म के बाद क से म तक स्पर्श व्यंजन कोई आए तो ये अगले वाले का पंचम हो जाएगा, ठीक है, अगले वाले का पंचम हो जाएगा। तो क ख ग आया है और यहां पर ये हो जाएगा म, लेकिन म को जब जोड़ कर लिखेंगे तो वो अनुस्वार में बदल जाता है। आपके श्याम सुंदर दास जी ने ये नियम दिया था, जो है बताई थी बात, विचार दिया था कि पंचम वर्ण के स्थान पर आप अनुस्वार रख सकते हैं, ठीक है। तो आंसर हो गया आपका ए।
वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है बेटा? नरक नरक नरक, व्रक या रनक रनक, ऐसे भी लिखा जाता है कोई शब्द वाला। <laughs> कुछ भी लिख देते हैं, मतलब गलत विकल्प लिखना है तो कुछ भी लिख दो, ऊट पटांग कुछ भी। हाँ जी, तो बेटा क्या हो जाएगा इसका? वर्तनी की दृष्टि से ये नरक शब्द ठीक है। क्या? नरक नहीं कहेंगे, नरक कहेंगे, ठीक है। नरक, जा तू नरक में जाएगा, दोजख, जहन्नुम। निम्नलिखित में से तद्भव तत्सम का शुद्धतम शब्द जोड़ा या शब्द युग्म कौन सा हो जाएगा? अंधा का अंधक, फूल का पुष्प, पसीना का प्रश्वेत, चावना का चवर्ण। जल्दी बताएंगे फटाफट से, बहुत अच्छा प्रश्न है बेटा ये। हाँ जी, हाँ जी, बहुत बढ़िया, शाबाश। तो देखेंगे बेटा, अंधा का तो बेटा अंधक नहीं होता, क्या होता है? अंध होता है। अंधा का होता है अंध, ठीक है। और पसीना का हो जाता है प्रस्वेद, ठीक है, पसीना का प्रस्वेद हो जाएगा। और चबाना का चर, चरवण, चर, इसका चरवण हो जाएगा, चरवण, इस प्रकार से, ठीक है। तो फूल का हो जाएगा आपका पुष्प, जो कि सही है। ओके रिपोर्ट है, बिल्कुल बात समझ में आ रही है, बिल्कुल बी आंसर है सभी का। क्या बात है मेरे टमाटरों, बिल्कुल। संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? जल्दी से बताएंगे फटाफट से। वीडियो को लाइक शेयर करेंगे एक बार, जिन साथियों ने भी वीडियो को लाइक नहीं किया है। ओके रिपोर्ट है, <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल। देखो यहां पर समजमा कार, ठीक है, और ये मैंने संधि के हिसाब से बताया था, कार, कृति, कृत, कर्ण शब्द आए तो म का अनुस्वार हो जाता है और आधा स का आगमन हो जाता है, तो इसका बनेगा क्या? अनुस्वार हो जाएगा, ठीक है, इसका बन जाएगा अनुस्वार और यहां पर आधा स का आगमन हो जाएगा। ओके रिपोर्ट हो गया। तो कैसे लिखेंगे? तो यहां पर स का सम, ठीक है, कार, इस प्रकार से इसको लिख देंगे। ओके रिपोर्ट है, सम जमा कार में संस्कार बन जाएगा। तो उपसर्ग कौन सा लगा है? सम लगा है, सन, सम्स, संस कुछ नहीं हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं है। चलते अगला प्रश्न की सरासर, यह बात सरासर गलत है, सरासर गलत है, सरासर झूठी है, सरासर निरर्थक है। तो सरासर में समास बताएंगे, सरासर धड़ाधड़, अब आपको समझ में आने लगा होगा, फटाफट तड़ातड़।
ताबड़तोड़, धुआंधार और एकाएक, यकायक, अचानक, ये क्या होते हैं? आपके अव्ययीभाव समास होते हैं। क्या होते हैं मेरे गोलगप्पा? अव्ययीभाव समास होते हैं। चले अगला प्रश्न कि योगदान में कौन सा समास है? अव्ययीभाव, तत्पुरुष है, कर्मधारय है, बहुव्रीहि है। योगदान, <clears throat> ठीक है। प्रश्न संख्या नौ का उत्तर बिल्कुल जल्दी बताएंगे सभी लोग। प्रश्न संख्या नौ का उत्तर क्या हो जाएगा? हाँ जी <clears throat> ठीक है, चलिएगा। अच्छा उत्तर तो बताना है। योग का दान, क्या बेटे कहेंगे इसको? विग्रह कर लेंगे, योग का दान। ओके रिपोर्ट है, योग का दान। तो बेटा कौन सा हो जाएगा? ये आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही है? चलेंगे अगला प्रश्न। निम्नलिखित शब्दों में से एक स्त्रीलिंग शब्द है। टकसाल, दाग, घर, <clears throat> खीरा, इन चारों में एक स्त्रीलिंग शब्द है। रजिया गुंडों में फंस गई, तीन यहां पुल्लिंग है, एक स्त्रीलिंग है। अब जल्दी से बचाओ सब लोग, चलो जल्दी से बचाएंगे। कौन है बचाओ, निकालो। तो बेटा दाग लग गया पुल्लिंग है, घर घर बन गया पुल्लिंग है, खीरा सूख गया पुल्लिंग है, टकसाल स्त्रीलिंग हो जाएगा। ठीक है, ये आपका स्त्रीलिंग। ओके रिपोर्ट है। टकसाल, जहां पर टंकशाला जिसे बोलते हैं, तत्सम है टंकशाला, जहां पर रुपये बनाए जाते हैं। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के भेद देखो, पुरुषवाचक हो गया, कौन सा? पुरुषवाचक हो गया, ठीक है। निजवाचक हो गया, कौन सा? निजवाचक हो गया, ओके रिपोर्ट है। निश्चयवाचक हो गया, ठीक है, निश्चयवाचक हो जाएगा। क्लियर है बात? अनिश्चयवाचक हो जाएगा, क्या? अनिश्चयवाचक हो जाएगा, ठीक है। संबंधवाचक हो जाएगा, क्या? संबंधवाचक हो जाएगा। ओके रिपोर्ट है। और अंतिम में आ जाएगा आपका प्रश्नवाचक, ठीक है, कौन सा? प्रश्नवाचक हो जाएगा, ठीक है। तो एक दो तीन चार पांच और एक ये छह, तो छह प्रकार के सर्वनाम के भेद होते हैं। कुल मूल सर्वनाम बेटा अगर पूछे, कुल मूल सर्वनाम, ठीक है, मूल सर्वनाम की बात आए तो बेटा कौन सा हो जाएंगे बेटा मेरे गोलगप्पे हो, ये ग्यारह सर्वनाम होते हैं कुल मूल सर्वनाम, ठीक है। और इसके अलावा उत्तम, इसके पुरुषवाचक के उत्तम पुरुष, ठीक है, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, मध्यम, ठीक है, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम और आपका अन्य, ठीक है, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं, ठीक है, ये तीन प्रकार के। तो कौन सा आंसर आ गया आपका? डी, बिल्कुल ओके रिपोर्ट है, हाँ बिल्कुल सही है, सटीक। हाँ बेटा, वस्तु स्थान भाव व विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं? वस्तु स्थान होगा, भाव होगा या विचार होगा, उसके द्योतक को, ये पहले भी प्रश्न आया था, ठीक है, इक्कीस तारीख में मैंने बताया था, थोड़ा सा वो हटके था, थोड़ा अलग था, लेकिन कुछ ऐसा ही था, लेकिन दूसरे तरीके से यहां पर प्रश्न सेम नहीं है। तो बेटा वस्तु स्थान भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं, विशेषण कहते हैं या विशेष्य कहते हैं? क्या कहते हैं? जो कुछ कहते हैं सही कहते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं कहते। देखो बेटा संज्ञा किसी भी वस्तु का, स्थान का, भाव का या विचार का नाम हो, उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम संज्ञा कहेंगे, ठीक है। हथियाना में कौन सी क्रिया है? हथियाना में कौन सी क्रिया है? प्रेरणार्थक है, संयुक्त है, अनुकरणात्मक है या फिर नाम धातु है? <clears throat> अब देखो इसका आंसर बताएंगे, साथ में मैं सबको व्याख्या करके बताता हूं, ठीक है। प्रेरणार्थक कौन सी है? जैसे चलना से चलवाना, बोलना, बोलना से बुलवाना, मैंने उसको बुलवाया, खिलवाया, पिलवाया, नहलवाया, धुलवाया, ये प्रेरणार्थक क्रिया। संयुक्त क्रिया हो गया चल दिया, क्या चल दिया, बोल दिया, कह लिया, कहना चाहिए, इस प्रकार से संयुक्त क्रिया हो जाएगी। अनुकरणात्मक कौन सी है? हिन हिनाना, क्या हिन हिनाना, ठीक है। और, और कौन से होते हैं? हिन हिनाना और मिमियाना, मिल, मिमियाना हो जाएगा। ये नाम धातु जो है ये आपका हाथ से, हाथ से बना है। किसी भी संज्ञा, ध्यान से समझेंगे, संज्ञा, सर्वनाम, ठीक है, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से, ठीक है बेटा, इनसे जब कोई क्रिया बनेगी तो वो नाम धातु क्रिया कहलाएगी। संज्ञा से, सर्वनाम से, विशेषण से जब कोई क्रिया बनेगी वो नाम धातु क्रिया कहलाएगी, ठीक है। हाथ से बना है हथियाना, साठ से सठियाना, ठीक है, सठियाना। लात से क्या? लात से लतियाना, ठीक है। और बात से, बात से बतियाना, ठीक है, बतियाना, थोड़ा बतिया लो, बतिया ना कर लो साथ में, तो ये नाम धातु क्रिया हो जाती है। क्लियर है पॉइंट? ओके रिपोर्ट है, डन है बात। चले मेरे टमाटरों आगे। निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया विशेषण युक्त वाक्य कौन सा है? एक चार वाक्य, इनमें एक वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है, तो बताएंगे जल्दी से कौन सा है। मैं कल नहीं जाऊंगा, यह फूल सुंदर है, हवा धीरे धीरे बह रही है, आज हम स्कूल जाएंगे, जाएंगे। क्या बात है, ठोको दबा के लाइक चाहिए बेटा, लाइक नहीं कर रहे हो तुम लोग, ये गलत बात है। लाइक तो बनता ही है, इतने कम लाइक, देखो कितना अंतर है।
कोई नहीं बेटा, पढ़ने पर ध्यान दे लो थोड़ा सा, ठीक है। <clears throat> पढ़ने पर थोड़ा सा बेटा फोकस करेंगे, नाम वाम किसी का नहीं लिया जाएगा। आपको पता है ना, मीटिंग हो चुकी थी, चुकी है पहले ही, और उसमें थोड़ा सा ये चीजें जो है निर्देश जैसे मिलते हैं ऐसे हमें करना होता है बेटा। ये एक घर की सरकार तो है नहीं। <laughs> चलो बेटा, मैं कल नहीं जाऊंगा, यह देखो ये धीरे धीरे क्या है, ये आपका क्रिया विशेषण क्या है, ये आपका क्रिया विशेषण है। यहां पर क्या धीरे धीरे, ओके रिपोर्ट है। निम्नलिखित शब्दों में से नियति का पर्यायवाची नहीं है, नियति का पर्यायवाची नहीं है। प्रारब्ध, भावी, शाश्वत या दैव्य, इन चारों में नियति शब्द का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, यह पूछा गया है। शाबाश, वेरी गुड। प्रश्न संख्या पंद्रह का उत्तर बताएंगे जल्दी से। <clears throat> प्रश्न संख्या पंद्रह का उत्तर, हाँ जी, बीस में पंद्रह, <clears throat> हाँ जी। तो बेटा क्या हो जाएगा इसका, देखो ये शाश्वत जो होता है ना, शाश्वत, इसका मतलब होता है जो सब जगह उपस्थित हो, सर्व रूप में सत्य हो, शाश्वत कहा जाता है, ठीक है। लेकिन प्रारब्ध नियति, भावी नियति, दैव्य नियति के पर्यायवाची हो सकते हैं। ओके रिपोर्ट है यहां तक, चलेंगे आगे। सृष्टि का विलोम बताएंगे बेटा, सृष्टि का विलोम यहां देखेंगे विसृष्टि, प्रलय, व्यष्टि और समष्टि। तो बहुत आसान हो जाएगा विकल्प के अनुसार ही, क्योंकि व्यष्टि का विलोम होता है समष्टि और समष्टि का विलोम होता है व्यष्टि। तो सृष्टि का मतलब होता है, सृष्टि मतलब जो आपकी सृष्टि, आपको देखना आ, सब नदी, पहाड़, पर्वत, मनुष्य, सब कुछ जो है सृष्टि है। इसका विलोम होता है प्रलय। क्या होता है? विलोम हो जाता है इसका प्रलय। ओके रिपोर्ट है। <clears throat> चलिएगा, अव्यक्त शब्द के लिए प्रयुक्त वाक्य, अव्यक्त शब्द के लिए प्रयुक्त वाक्य, जिसे कहा ना जा सके, जिसे व्यक्त न किया जा सके, जिसे कहा जा सके या जिसे व्यक्त किया जा सके। तो क्या हो जाएगा? अव्यक्त शब्द के लिए प्रयुक्त वाक्य। <clears throat> ठीक है, अव्यक्त शब्द के लिए प्रयुक्त वाक्य। ओके रिपोर्ट है। तो आपको पता है कि जिसे व्यक्त किया जा सके उसे कहते हैं व्यक्त, ठीक है, व्यक्त, ठीक है। जिसे कहा जा सके तो कथनीय, ठीक है, कथनीय।
और जिसे कहा ना जा सके तो अकथनीय, ठीक है, अकथनीय हो जाएगा। तो इसका जिसे व्यक्त नहीं किया जा सकते उसे अव्यक्त कहते हैं। इसका विलोम हो जाएगा व्यक्त, इसका विलोम हो जाएगा कथनीय का अकथनीय, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, जिसे व्यक्त न किया जा सके उसे हम कहेंगे अव्यक्त बात है, अव्यक्त भाव है। आपके भाव आप ही तो समझ सकते हैं, कोई दूसरा थोड़ी ना समझ सकते हैं। कोई आपका दिल टूट जाएगा, आपका कोई फूल ना ले, वैलेंटाइन डे पे किसी का गुलाब ना लिया हो तो घर थोड़ी ना बता सकते हो, क्योंकि वो अव्यक्त बात है। उसको कैसे कैसे समझाओगे घर वालों को कि मेरा दिल टूट गया है, मेरा गुलाब नहीं लिया भाई साहब, तो क्या कहे। तो ये क्या है, ये अव्यक्त बातें हैं। तो जिसे हम, जिसे व्यक्त न किया जा सके, जैसे कि गूंगा गुड़ खा रहा है, कोई गूंगा मीठी चीज खा रहा है और उससे पूछे कैसा लगा, तो वो क्या ही जवाब देगा, जब उसे बोलना नहीं आता, उसे पूछेगा मतलब उसे अंदर ही अंदर आनंद की अनुभूति हो रही है, वो अव्यक्त भाव है। ये क्या है, ये अव्यक्त भाव है, ठीक है। जैसे शादी ब्याह का मामला चलता रहता है, चल रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए शादी में थोड़ा सा ऐसे थोड़ा से नैन मटक्के हो जाते हैं, तो अब आपके अंदर एक बिजली सी कौंध जाती है अंदर तक, गुलगुली होने लग जाती है पेट में, तो क्या लगता है, वो एक अव्यक्त भाव है। दूसरे को, दूसरे से क्या ही आप कह सकते हो कि मुझे पेट में गुलगुली हो रही है, तो गुलगुली हो रही है तो बेटा कुछ जो है दवा ले ले, पेट में दर्द हो रहा है, कि जो है बिजली सी कौन क्या करंट लग गया क्या, अरे नहीं, वो अव्यक्त भाव है, आप ही व्यक्त कर सकते हो उन्हें, आप मतलब उन्हें दूसरे तक बता ही नहीं सकते। अगला प्रश्न है, घड़ों पानी पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है, ठीक है। घड़ों पानी पड़ना, ठीक है। <clears throat> आपने वही वाली बात है, गुलाब दिया किसी को, उसने चौड़े में आपकी बेइज्जती कर दी भाई साहब, कतई पैरों के नीचे से जमीन खिसक खिसक गई और आपके घड़ों पानी पड़ गया, तो क्या करी, घोर घोर बेइज्जती, उसे कहते हैं लज्जित होना। <clears throat> घड़ों पानी पड़ गया, आप फिर नीचे मुंह करके जा रहे हैं, ऐसे ऐसे करके जा रहे हैं, शर्म के मारे, अरे मैया, लज्जित होना, उसे कहते हैं घड़ों पानी पड़ना। ओके, रिपोर्ट है शैतान की आंत। अब कोई होता है लड़का, और ज्यादातर लड़कियां ही ऐसे करती हैं काम को, जैसे कि मम्मी बत, से बतला रही है बहू, मतलब बेटी ससुराल से, मम्मी न्यू हो गया, मम्मी न्यू हो गया, मम्मी फलाना, मम्मी ढिकाना, और भाई साहब क्या कर दिया, बात नहीं शैतान की आंत हो गई, बात नहीं शैतान की आंत हो गई। कुछ लड़के होते हैं और भाई और सुना और सुना, अरे और सुना के आगे भी तो कुछ बोलेगा, और सुना ही और सुना करता रहता है।
वह लंबी बातें, कोई बात जिसका अंत ही ना हो, तो बहुत लंबी वस्तु भी हो सकता है, बात भी। अरे बात है तेरे शैतान की आंत है, आंत छोटी आंत बहुत लंबी होती है ना, तो अब आदमी शैतान वो बड़ा होता है तो उसकी तो और ही बड़ी होगी। तो ये क्या है, बहुत लंबी वस्तु या बात के लिए कुछ भी कुछ भी होना तो उसे कहते हैं शैतान की आंत होना। ओके रिपोर्ट है, चलेगा, बुरा ना माने बेटा, हिंदी है ये, व्यक्तिगत ना ले बेटा कोई भी किसी इसको। उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े, उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े। अब देखो यहां पर जो देवदार के वृक्ष होते हैं वो काफी लंबे होते हैं, मजबूत होते हैं, बड़े बड़े होते हैं, तो वो उपमान माना जाएगा। क्या माना जाएगा? उपमान। ठीक है, अलंकार में उपमान माना जाएगा। कोई व्यक्ति है कि भाई बहुत तगड़ा लंबा चौड़ा आदमी है और ये तो देवदार के वृक्ष जैसा लंबा चौड़ा आदमी है, तो हमने उपमान से उपमेय की तुलना कर रहे हैं। लेकिन बेटा यहां क्या कह रहा है, ये उल्टा कह रहा है कि उसी तपस्वी से लंबे थे, तपस्वी वे देवदार के वृक्षों से लंबे थे, यानी कि उल्टा कर दिया। ये उपमान की, ये उपमान है, देवदार का वृक्ष क्या है यहां पर? उपमान। ठीक है, और तपस्वी क्या है यहां पर? उपमेय। ठीक है, उपमेय। हम ये कह सकते थे कि देवदार के जैसे वो तपस्वी लंबे थे, देवदार के जैसे लंबे वो तपस्वी थे। यहां क्या कह रहा है कि उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े। अरे भैया, उपमान को छोटा बता दिया, उपमेय को बड़ा बता दिया, ये तो आपने उल्टा कर दिया, उल्टा कर दिया ना बेटा। तो उल्टा मतलब प्रतीप का मतलब ये होता है उल्टा, और किसका उल्टा? ये आपका उपमा अलंकार का उल्टा होता है। ठीक है, उपमा का उल्टा होता है प्रतीप, यानी कि यहां पर उपमान को तो छोटा बताया जाएगा, उपमेय को बड़ा दिखाया जाएगा। ओके रिपोर्ट, बात डन है, चलेंगे। जैसे एक पार्टी में कोई लड़की अच्छी सी ड्रेस पहनकर आए, अरे ऐसे तो तेरे जैसी तो ऐश्वर्या राय लग रही थी। अच्छा मिस वर्ल्ड है तुम, ऐश्वर्या तुम तुम ज्यादा मलूक हो, ऐश्वर्या राय ज्यादा कतई मलूक नहीं है, मिस वर्ल्ड बन गई वो है। अरे बहुत बढ़िया तुमने बात कर, बात कर दी। ऐसे कहते तू तो ऐश्वर्या राय जैसी लग रही है, ऐसे कर दो तारीफ, खुश हो जाएगी। पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय। अरे बेटा, अगर आपका बेटा कपूत है, बिगड़ा हुआ है, निकम्मा है, नालायक है, दुष्ट है, क्रूर है, अत्याचारी, निर्दयी, पापी, छीथू है, तो धन इकट्ठा का धन संचय, क्यों धन इकट्ठा कर रहा है? बर्बाद कर देगा, एक एक दिन में कई की लाख उड़ा देगा। कितना भी धन इकट्ठा कर लियो भैया, उड़ा देगा, बर्बाद कर देगा, बिल्कुल नाम मिट्टी में मिला देगा। और पूत सपूत तो का धन संचय। और अगर यदि आपका बेटा सही है, सपूत है, लायक है और उसमें कोई गुण है, विशेषता है, अच्छाइयां हैं, सही रास्ते पर चल रहा है, सदाचारी है, नैतिकता है, तो धन इकट्ठा करने की आवश्यकता ही नहीं है। टैलेंटेड है, धन इकट्ठा करने की आवश्यकता नहीं है, खुद कर लेगा, अपने आप कर लेगा। बिल्कुल हाथ में कटोरा दे देना, घर से बाहर निकाल देना, फिर भी धन इकट्ठा कर लेगा। उसको कहते हैं पूत सपूत, ठीक है। तो इसमें अलंकार पूछा है, तो ये देखो पूरी दोनों बातें दोनों लाइन में दोनों हर एक शब्द एक जैसा है, बस यहां कपूत है या सपूत है। अर्थ भी एक जैसा है कि धन इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है, धन इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जब उसका हम भाव समझेंगे, अन्वय समझेंगे, तो बेटा वो बदल जाता है पूरा का पूरा। तो उसे कहते हैं हम लाटानुप्रास। अनुप्रास का एक भेद है, छेका, लाटा, वृत्या, सुरत्या और अंत्या, ये पांच प्रकार के अनुप्रास के भेद होते हैं, जिनमें लाटा की यही विशेषता होती है। ओके रिपोर्ट, चले आगे, चलो मेरे टमाटर। पौमचर्यु किसकी रचना है? पौमचर्यु किसकी रचना है, जल्दी से बता दें फटाफट। <laughs> अब्दुल रहमान, विद्यापति, स्वयंभू या चंद्रवरदाई? अब्दुल रहमान की तो बेटा कौन सी है? संदेश रासक, ठीक है, संदेश रासक अब्दुल रहमान की है। विद्यापति की पदावली है, पदावली प्रमुख रचना है। कीर्ति लता इनकी है, ठीक है, कीर्ति लता इनकी है। कीर्ति पताका इनकी है, ठीक है, कीर्ति पताका इनकी है। ओके रिपोर्ट है। पुरुष प्रक्षा इनकी है। और बेटा चंद्रवरदाई की कौन सी है? पृथ्वी राज रासो, ठीक है, पृथ्वीराज रासो इनकी रचना। तो बेटा स्वयं पौमचर्य किसकी है? स्वयंभू की, ठीक है। और एक स्वयंभू छंद है इनकी, स्वयंभू, स्वयंभू छंद भी नहीं किया, ठीक है, ठीक है। तो पौमचर्यु का मतलब समझ लो बेटा, पौम का मतलब होता है पद्म, ठीक है, पद्म, और चर्यु का मतलब है चरित्र, ठीक है, हिंदी में पद्म चरित्र, ठीक है, क्या? पद्म, और पद्म को बोला जाता है इसमें राम, पाली में, ठीक है, राम, तो राम चरित्र, ठीक है, राम जी के इसमें पांच कांड हैं, ठीक है, राम, इसमें आपके रामचरितमानस में सात कांड है, इसमें पांच कांड दिए। तो पौमचर्यु किसकी है? स्वयंभू की, ठीक है। और स्वयंभू को हिंदी का सबसे पहला कवि किसने माना था? रामकुमार, रामकुमार वर्मा ने हिंदी का प्रथम कवि माना था, ठीक है, ठीक है। और हजारी जी को किसने माना था? सॉरी, अब्दुल जी, अब्दुल रहमान को एचपीडी ने माना था हिंदी का पहला कवि, ठीक है। और विद्यापति को माना था बच्चन सिंह ने, किसने? बच्चन सिंह ने माना था हिंदी का पहला कवि। ओके रिपोर्ट है। <coughs> चलेंगे आगे। और ये हिंदी का प्रथम महाकवि, ठीक है, प्रथम महाकवि महाकवि इनको किसने माना था? हिंदी का प्रथम महाकवि आपके हिटलर चचा यानी कि आचार्य शुक्ल जी ने, ठीक है। ये इनको हिंदी का प्रथम महाकवि माना, पहला कवि नहीं माना। शुक्ल जी के अनुसार पहला कवि राजा भोज और मुंज दोनों चाचा भतीजे हैं, ठीक है। इतनी सारी जानकारी आपको एक प्रश्न के अंतर्गत मिल जाती है इस एग्जामपुर चैनल पे बाय प्रमोद सारंग सर के द्वारा। गोरखबानी के संपादक कौन थे? गोरखबानी, गोरखबानी किससे जुड़ी हुई है? गुरु गोरखनाथ से, किसी गुरु गोरखनाथ जी से जुड़ी हुई है, ठीक है, जो कि नाथ संप्रदाय के, नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक हैं, ठीक है। दूसरी बात, इनके अलावा इन्होंने हठ योग का, किसका? हठ योग का प्रवर्तन किया, किसका? हठ योग का प्रवर्तन किया, ठीक है, प्रवर्तन किया हठ योग का। और हठ योग का क्या मतलब है? ह का मतलब होता है सूर्य इसमें, ठ का मतलब होता है चंद्रमा। यानी कि जो पतंजलि का उच्च लक्ष्य था, जो पतंजलि थे जो है योग गुरु पतंजलि, ठीक है, या योग के प्रवर्तक या योग दर्शन के प्रवर्तक कह सकते हैं उन्हें, योग दर्शन के प्रवर्तक, उनका था लक्ष्य ईश्वर प्राप्ति। और किसके माध्यम से? योग के माध्यम से। किसके माध्यम से? योग के माध्यम से। गोरखनाथ ने हठ शब्द को या हठ चीज को लगाया कि हठ करके बैठ जाओ, ईश्वर प्राप्ति, हठ करके बैठोगे, हठ करके योग करो तो हठ योग के माध्यम से ईश्वर प्राप्ति होगी। और ये नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक थे। नाथ संप्रदाय किससे संबंधित है? आठ, इस हठ योग से। और नाथ में संख्या कितनी थी? नौ की, नाथों की नौ नाथ थे, ठीक है, ठीक है। नाग जड़ हरि सत्य भीम गौर चर जलमल, ये नौ नाथ हैं। और किसने की थी? पीतंबर दत्त बर्तवाल ने गोरखवाणी का संपादन किया था, जिसमें गोरखबानी में गोरखनाथ की सभी रचनाओं का संकलन है। बात डन है, चले आगे। यह पथ बंधु था उपन्यास के लेखक कौन है? नरेश मेहता, प्रभाकर माचवे, भैरव प्रसाद गुप्त या राघव राघव। यह पथ बंधु था। ओके रिपोर्ट है, फटाफट से बताएंगे जल्दी से। हाँ बेटा <coughs> हाँ शाबाश। लाइक शेयर तो करते रहो बेटा, लाइक भी करना होता है थोड़ा, एक दो हाथ बार हाथ चला लिया करो। जिन लोगों ने नहीं किया लाइक वो लाइक कर दिया करो, शेयर भी कर दिया करो थोड़ा बहुत। हाथ पैर तो तुम्हारे नहीं दुख जाएंगे इतनी देर में, है क्यों बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं है? <clears throat> हाँ जी, तो कौन है बेटा? बिल्कुल बिल्कुल सही आ रहा है आपका ए आंसर सभी का, नरेश मेहता जी। यह पथबंधुता उपन्यास है नरेश मेहता जी का, ठीक है, काफी प्रसिद्ध उपन्यास है, ठीक, ओके रिपोर्ट है।
देश विभाजन की त्रासदी किस उपन्यास में वर्णित है? यानी कि देश का जब विभाजन हुआ, देश आजाद हुआ, दो भागों में बटा, उसमें क्या क्या त्रासदी हुई, पाकिस्तान में क्या त्रासदी हुई, भारत में क्या त्रासदी हुई, लोगों को क्या क्या दुख झेलना पड़ा, वो सब किस उपन्यास में? राग दरबारी, गबन में, झूठा सच, इन्हीं हथियारों में। हाँ जी, फटाफट से बताएंगे। शाबाश, <clears throat> बहुत बढ़िया, जल्दी बताएंगे फटाफट से। हाँ जी, तो बेटा देखो राग दरबारी तो श्रीलाल शुक्ल का है, किसका? श्रीलाल शुक्ल जी का, ठीक है, श्रीलाल शुक्ल जी का, शुक्ल जी का। गबन किसका है? प्रेमचंद जी का। और झूठा सच, ठीक है, झूठा सच है यशपाल जी का, ठीक है, झूठा सच यशपाल जी का है। और इसी में झूठा सच में ही देश विभाजन की त्रासदी का वर्णन किया गया है। और बहुत प्रसिद्ध उपन्यास है झूठा सच, बहुत ज्यादा इसमें त्रासदी दिखाई गई है जो कि भारत और पाक विभाजन के समय पर हुई थी। आह वेदना मिली विदाई, आह वेदना मिली विदाई, इसमें यह पंक्ति किस नाटक से है? ठीक है, किस नाटक के गीत की पंक्ति है? ठीक है, किस नाटक के गीत की पंक्ति है? और ये आपका आ, देवसेना का है शायद, हाँ शायद देवसेना का ही है, हाँ जी देवसेना के गीत है। किसका? देवसेना। अब ये वो देवसेना नहीं है बाहुबली वाली। अजात शत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या ध्रुव स्वामी। और किसके बेटा ये? प्रसाद जी, ठीक है, प्रसाद जी के हैं। किसके बेटा? प्रसाद जी के नाटक है, ठीक है, प्रसाद जी के नाटक है सारे के सारे। ओके रिपोर्ट है। और किससे बेटा ये आपके? स्कंद गुप्त से। किसका? स्कंद गुप्त नाटक का गीत है आह वेदना मिली विदाई। और कैसे आगे? हिमकर के मधुकर की, मधुकर की धूल मिटाई लुटाई, ऐसे करके है आगे पंक्ति। चलेंगे आगे। प्रकाश और परछाई किस एकांकीकार की रचना है? प्रकाश और परछाई, धर्मवीर भारती, विष्णु प्रभाकर, बेचन शर्मा उग्र या हरि कृष्ण प्रेमी। प्रकाश और परछाई, बिल्कुल बेटा, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक, हाँ बिल्कुल, ये यही पंक्ति है आगे, हाँ हाँ यही है आगे, बिल्कुल बिल्कुल। आप बेटा बहुत अच्छे इस तरह से एक्टिव रहा करो आप लोग, और एक्टिव होने से ना थोड़ा सा चीजों का पता चल जाता है कि टीचर के हिसाब से आप क्या पढ़ रहे हो, क्या आपको एक्स्ट्रा लग रहा है, वो सारे आपके जुड़ने से बनता है, है ना। आप एक्टिव रहा करो, जो कि चीजें आपको एक्स्ट्रा दिख रही है वो तुरंत यहाँ पर डिस्कस कर लेना चाहिए, जिससे कि सब बच्चों तक पहुंचे और आपका भी ज्ञान बढ़े, एक दूसरे का ज्ञान वर्धन होगा, ठीक है, शाबाश।
बिल्कुल बढ़िया। <clears throat> ठीक है, तो बेटा किसकी है प्रकाश और परछाई, आपको पता है, बिल्कुल ये साहित्य वाले बच्चे बहुत तेज हैं। विष्णु प्रभाकर बी आंसर आपका जो का जो आप दे रहे हैं वो सही है, बाकी बेटा सी नहीं, ना ही ए गलत होगा। ए, ए तो धर्मवीर भारती की और सारी रचना है, ठीक है, अंधा युग है, ठीक है, अंधा युग हो जाएगा, ठीक है, और आपका ठंडा लोहा हो जाएगा, ठीक है, ठंडा लोहा, ठीक है, सात गीत वर्ष हो जाएगा, ठीक है, सात गीत वर्ष हो जाएगा, ठेले पर हिमालय, ठीक है, ठेले पर हिमालय, ठीक है, गुल की बन्नो इनकी है, ठीक है, गुल की बन्नो, ओके रिपोर्ट है। तो ये सारे किसके हैं, धर्मवीर भारती के, ये वाले, ओके रिपोर्ट। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन प्रारंभ कब से हुआ था? बहुत अच्छा प्रश्न है और मैंने कई वाली कई बार कई बार क्लास में ये डिस्कस किया है, कब हुआ, कब से कब तक, कौन संपादक रहे और सबसे ज्यादा समय किसने दिया संपादन में और सबसे ज्यादा इसको प्रसिद्ध किसने किया, ये सारा चीजें मैं बता चुका हूं, है ना, बताएंगे जल्दी, क्या बात है। <laughs> तो सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन है बेटा? संपादक तो आपको पता है, ये काशी से प्रकाशित हुई थी, आपको पता है ना, काशी से। और संपादक कौन रहे थे ज्यादा? 1903 से लेकर 1903 से लेकर 1920 तक, ऐसे लिखा जाएगा क्या, 1920 तक, ठीक है, 1903 से 1920 ईस्वी तक आपके कौन रहे थे? एमपीडी, यानी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी। कौन? महावीर जी, ठीक है, महावीर प्रसाद जी, ठीक है। और 1900 से लेकर 1902 तक रहे थे, मतलब 1900 से लेकर 1902 तक, हाँ, एक 1900 से लेकर 1901 तक संपादक मंडल द्वारा, 1900 से लेकर 1901 तक संपादक मंडल द्वारा, और एक से लेकर तीन तक रहे थे श्याम सुंदर दास, उसके बाद आपके ये इनको दे दिया गया, ठीक है। तो 1900 में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है, 1900 में इसकी शुरुआत हुई थी। ओके रिपोर्ट है, बात समझ में आ रही है? चले आगे, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, हाँ जी बिल्कुल सही बात है आपकी, हाँ जी बिल्कुल ओके रिपोर्ट है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक, हम्म हम्म जी जी जी। चले बेटा आगे, अगला प्रश्न क्या कहता है, वोल्गा से गंगा किसकी रचना है? वोल्गा से गंगा किसकी रचना है? श्याम सुंदर दास, सरदार पूर्ण सिंह, राहुल सांकृत्यायन, डॉक्टर नगेंद्र। वोल्गा से गंगा, ये कुछ ऐसा नहीं लग रहा कि वोल्गा यूराल, ठीक है, और गंगा, ये कुछ यात्रा की बात नहीं आ रही है, किसकी? यात्रा साहित्य, ठीक है, क्या है? यात्रा साहित्य से जुड़ा हुआ है कुछ, ठीक है। और सबसे ज्यादा घुमक्कड़ कौन थे? चलो यहां घूम ले, चलो वहां घूम ले, यहाँ तो यहाँ तो एक कमरे से ऑफिस, ऑफिस से कमरे, ये जिंदगी बन गई है भाई सब, यहाँ से बाहर जा ही नहीं पाते।
और ये पूरी दुनिया घूम ली है, बताओ कब के घूमे, कब घूमे भला? अब से सौ साल पहले घूम लिए, बताओ ये सौ साल पहले की बात है ना, ये सौ साल पहले ही घूम लिए। यहाँ तो घर ही नहीं जा पाते। दिल्ली, दिल्ली इतनी बढ़िया, दिल्ली में कई साल रह गए, हो गए रहते रहते, पूरी दिल्ली नहीं देखी आज तक। आज तक ना मैं अक्षरधाम गया, ना लोटस टेम्पल गया, ना आपका इंडिया गेट तो चला गया, और कहाँ कहीं जो बड़ी बड़ी चीजें जगह घूमने की वहां कहीं गए, गए नहीं। एक दो मॉल में छोटे मोटे में घूम लिया, घूम लिया। अकेले कहाँ जाओ, कहीं अपना मूड मारोगे जाके, ए पड़े रहो कमरे पर चुपचाप, ऐसे कर लेते हैं। दो चार हो तो चलो भाई प्लान बनाते चलना है, अब कोई है नहीं तो क्या से जाए। वोल्गा से गंगा बेटा क्या है? राहुल सांकृत्यायन जी की रचना है, ठीक है। वोल्गा से गंगा, घुमक्कड़ वाले तो यही है ना। हिंदी व्याकरण ग्रंथ शब्दानुशासन के रचनाकार कौन है? बेटा ये बहुत कंफ्यूज करने वाला प्रश्न आपको। शब्दानुशासन के रचनाकार कौन है? हेमचंद्र है, किशोरी दास वाजपेयी है, पाणिनि है या फिर पतंजलि है? हाँ जी बताएंगे। हाँ जी, किशोरी दास वाजपेयी, हेमचंद, देखो ये इनका है शब्दानुशासन, ठीक है, हेमचंद का शब्दानुशासन इनकी भी रचना है, ठीक है। पाणिनि की कौन सी है? अष्टाध्यायी, क्या? अष्टाध्यायी, ठीक है, ओके रिपोर्ट है। अब देखो इनका जो ग्रंथ है वो है हिंदी, क्या? हिंदी शब्दानुशासन, हिंदी शब्दानुशासन इनका ग्रंथ है। यहां केवल लिखा हुआ है शब्दानुशासन, लेकिन आगे यह भी तो लिखा हुआ कि हिंदी व्याकरण ग्रंथ, तो हेमचंद्र ने हिंदी व्याकरण ने लिखा था, ठीक है, ठीक है, हेमचंद्र ने पाली भाषा में लिखा था, ठीक है, ओके रिपोर्ट है। तो हेमचंद तो शब्दानुशासन दूसरी भाषा में है, जो हिंदी भाषा का है वो आपका किशोरी दास वाजपेयी है, और किशोरी दास वाजपेयी को हिंदी भाषा का, हिंदी भाषा का, हिंदी भाषा का पाणिनि कहा जाता है, ठीक है, हिंदी भाषा का पाणिनि कहा जाता है किसको? आपके हेमचंद, सॉरी इनको किशोरी दास वाजपेयी को, ठीक है, पाणिनि, ठीक है, हिंदी भाषा का पाणिनि कहा जाता है किसको? किशोरी दास वाजपेयी को, वाजपेयी जी को। और हिंदी व्याकरण का पाणिनि, हिंदी व्याकरण का पाणिनि किसको कहा जाता है? का पाणिनि किसको कहा जाता है बेटा? ये कहा जाता है आपको, आपके जो हिंदी व्याकरण जो ग्रंथ लिखा था केवल कामता प्रसाद गुरु, कौन? कामता प्रसाद, कामता प्रसाद गुरु जी के द्वारा, ठीक है, ओके रिपोर्ट है, बात डन है, ठीक है। चलो अगला प्रश्न करते हैं।
हिंदी साहित्य का आदिकाल, इस ग्रंथ के लेखक कौन है? क्या ग्रंथ का नाम है? हिंदी साहित्य का आदिकाल। बेटा मेरे गोलगप्पा हो, थोड़ा लाइक शेयर कर दो तो थोड़ा आपका भी भला हो जाएगा और हमारा भी भला हो जाएगा। क्या समझे, है ना? जल्दी करो फटाफट से बेटा, कर दो कर दो कर दो, कोई कुछ कुछ नहीं, तुम्हारा धन दौलत नाम नहीं करवा रहे, ये इससे हमें प्रोत्साहन मिलता है। जितने ज्यादा लाइव होंगे, जितने ज्यादा लाइक होंगे, हमें अच्छा लगता है, उतने जो जोश, एनर्जी, ऊर्जा के साथ हम पढ़ाते हैं, है ना। जैसे कि क्षुद्र हूं तारा ब्रह्मांड सा विराट बनूंगा, कि क्षुद्र हूं तारा ब्रह्मांड सा विराट बनूंगा, अरे अपनी कलाओं का राजा नहीं चक्रवर्ती सम्राट बनूंगा। चलेगा। तो इसके ग्रंथ के कौन है? शुक्ल जी है। शुक्ल जी का है आ, हिंदी साहित्य का इतिहास। क्या है? हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है। हिंदी साहित्य का इतिहास किसका है? आपके रामचंद्र शुक्ल जी का, ठीक है। और हजारी रामविलास शर्मा और नलिन विलोचन शर्मा, तो इनमें जो हिंदी साहित्य का आदिकाल है वो एचपीडी जी का, किसका? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। इसके अलावा हिंदी साहित्य की भूमिका, क्या? हिंदी साहित्य की भूमिका ये भी इन्हीं का है। हिंदी साहित्य उद्भव और विकास भी इन्हीं का है, ठीक है। तो आंसर हो गया आपका सी। अगला प्रश्न है कि हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, ग्रियर्सन ने, या फिर गारसा दतासी ने, या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, ठीक है। तो बेटा शुक्ल जी ने तो लिखा था कब? शुक्ल जी ने लिखा था उन्नीस सौ उनतीस में, ग्रियर्सन ने लिखा था अठारह सौ अट्ठासी में, ठीक है। गारसा दतासी ने अठारह सौ उनतालीस में और सैंतालीस में लिखा था। हजारी प्रसाद जी ने उन्नीस सौ चालीस में और बावन में लिखा था, ठीक है। आप बताओ बेटा कि सबसे पहले कौन है? सबसे पहले इस्तवार, क्या? इस्तवार द ला लिटरेट्यूर एंदुई, क्या? एंदुई, एंदुई ए एंदुस्तानी, ये किसकी द्वारा रचना लिखी गई थी? ये गारसा दतासी के द्वारा पहला प्रयास किया गया था। The modern vernacular literature of northern Hindustan आपके जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। और हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा लिखा गया था।
ठीक है, चलेगा। और ओम जय जगदीश हरे आरती किसने लिखी थी, जल्दी बताएंगे। ओम जय जगदीश हरे आरती किसने लिखी थी? ठीक है, और वही पंजाब में। बेटा क्या साहित्य वाले बच्चों सुन लो ध्यान से, ये आपके लिए विशेष प्रश्न है। पंजाब में हिंदी के, हिंदी के प्रचारक रहे थे, ठीक है, ये पंजाब में हिंदी के प्रचारक रहे थे जिन्होंने आरती लिखी थी। ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे, भक्त जनों के संकट दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ये किसकी है? श्रद्धा राम फिल्लौरी जी ने इसको लिखा था। चले आगे। उर में माखन चोर गढ़े, उर में माखन चोर गढ़े, अब कैसे हूं निकसत नहीं उधो, तिरछे हुए जो खड़े। ये पंक्ति सूरदास की है, तुलसी, मीरा, कबीर। अगर मैंने प्रश्न बनाया होता इसको तो मैं क्या कहता, सूर, नंददास, ठीक है, नंददास, रस खान, ठीक है, और आ, इसको हम मीराबाई को ही रहने देते और इसको इसको हटा के यहां करते हम आ, रस खान, ठीक है। तो चारों ये आपके, चारों आपके कौन, सूरदास, नंददास, मीराबाई और रसखान, चारों के चारों आपके कृष्ण भक्त कवि हो जाते। तो ये तुलसीदास और मीर कबीर तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि कृष्ण जी के बारे में उन्होंने इस तरह से नहीं लिखा है, जो कि सूरदास ने, नंददास ने, मीरा ने, रसखान ने लिखा है। लेकिन ये रचना किसकी है? केवल सूरदास जी की पंक्ति है। उर में माखन चोरगढ़, ये कहां से? ये भ्रमर गीत सार से है। गोपियां कहती है उद्धव से, उद्धव कहता है निर्गुण भक्ति की बात करता है उद्धव, ये कहती है सगुण भक्ति की बात करते हैं। यह क्या कहता है, उद्धव से कहती है कि उर में मन में माखन चोर गड़े हैं, उर में माखन चोर गड़े, अब कैसे निकसत नहीं, निकसत नहीं उद्धव। जब आदमी तिरछा हो जाता है, किसी जगह खड़ा हो जाता है, तो वो निकलता नहीं है। कि तिरछे होकर खड़े, अटक गए, निकल नहीं रहे, अटक गए, निकल नहीं रहे, तिरछे होकर खड़े, अब नहीं निकलेंगे मन से, ये कृष्ण जी मन से नहीं निकलेंगे। उद्धव से कह रही है गोपियां, इनके कटाक्ष कर रही हैं, तीखे तीखे व्यंग कर रही हैं गोपियां। तो बेटा ये हो गई आपके यहां पर क्लास, ठीक है। तो ये अब मैं आपको बता देता हूं, कोर्स आपने अभी परचेज नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा, बहुत बेहतरीन सुपर सॉलिड ऑफर चल रहा है और अभी ज्यादा समय नहीं है, बेटी बाप की है, ज्यादा क्लासेस नहीं हुई है, एक महीने में की क्लासेस है, कवर कर लोगे। बीस दिन की क्लासेस है, ज्यादा से ज्यादा बीस क्लास है, एक दिन में दो दो तीन तीन क्लास देखोगे तो आपका पंद्रह दिन में कवर हो जाएगा सारा का सारा।
समय रहते कोर्स ले लीजिएगा, चुनाव के बाद तुरंत वैकेंसी आएंगी, आपको समय नहीं मिलेगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। बहुत सस्ता सुपर सॉलिड ऑफर चल रहा है, इतनी बेहतरीन क्लासें चल रही हैं, आपको पता है। तो मिलते ब्रेक के बाद, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय एग्जामपुर, कर विजय एग्जामपुर।